भारत सरकार ने हाल ही में कपड़ा और फुटवियर में GST 5 से बढ़ा कर 12 प्रतिशित कर दी थी जिसका देश्वियापी विरोध होने पर सरकार ने कपड़ा व्यवसाय में GST बढ़ाने का निर्णय फिलहाल इस्थगित कर दिया लेकिन फुटवियर में कोई निर्णय नहीं होने से अब फुट व्यापारी विरोध करने लगे हैं बुधवार को रैली की रूप में व्यापारी कलेक्टरेट पहुचे यहां ग्यापन सौपकर फुटवियर टेक्स पूर्व की भाती 5 प्रतिशित रखने की मांग की जिले की व्यापारियोंने GST में संसुदन को अव विरोध करते नजर आये कपड़ा व्यापार में निर्णई वापस होने पर उन्हें भी उमीद थी लेकिन अब तक सरकार ने फुट वियर के शेत्र में कोई निर्णई नहीं लिया है उनकी मांग है कि फुट वियर में GST न बढ़ा है अनिता इसका सिधा असर व्यापार सह अब तक फुट वेर एसे शेशन इस चीज से जूझ रहा है और जो पारा परसंट से सीधा पांच परसंट सीधा जो बारा परसंट करा है उससे अधिकतर इफेक्ट की जो पढ़ाएगा वो छोटे लोगों को और गरीब तब क्या लोगों को पढ़ाएगा इसकी बजाए मे करते हैं और अगर यह वापस नहीं लिया गया यह नियम तो हम इसके लिए बहुत बड़ी कारवाई करेंगे और हम बोपाल दिल्ली तक जाएंगे इसके नाम है आपका मेरा नाम है मुर्तजा का नाम है किकावए जो पास प्रसंट से बढ़ागर बारा प्रसंट की गई है बारा सरकार द्वारा हम सभी इसले एकटे हुए हैं साब के फुटिवरे अपरी डिटल एम होसेल सम्मिलकरे के इसले मना कि हम सब सारा इसको विरोध कर रहे हैं आम नागरीक हवाई चपल जो पेहनता है पजास बड़ी चपल सोर पेहनता है उस पे भी बारा प्रसंटेक्स जो सरकार है हम उसका विरोध अति विरोध पूर्ज में नहीं मत्यप्रदेश में पूरे हिंदुस्तान विरोध किया रहा है तीन दीन से इसका और हम सब चाहते हैं कि टेक्स वापस गोफमेंट ले और आम नागरीकों को इस पर रात किले पर से लेले पात पर सेंट था जो बहुत बड़ा इसका विरोद होगा अभी घरबून लेवल तक विरोद हो रहा है अम सारे यापारी बोपाल जाएंगे सारे मद्यप्रदेश क्या नाम है आपका मेरा विकास मित्तल मुख्टुजा भाई हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें कर दो कर दो कर दो कर दो